आज Sangeeta Cooking में बनने जा रहा है matar malai और methi। उसके लिए हमने क्या किया, एक पहले हमने एक प्रेशर कुकर या भगोनी आपको जो लेना हो ले लीजिए, और उसमें हमने डाल दिया two tablespoon oil, cooking oil. आप जो भी ऑयल इस्तेमाल करते हो वो आप डाल दीजिए और उसे हमें अच्छी तरह से गर्म करना है। जैसे ही गर्म हो जाए तो उसमें हम डाल देंगे 1 इंच अदरक का टुकड़ा और साथ में हम और उसे थोड़ा सा चलाएंगे ताकि ये भुन जाए। और इसी में हम डाल देंगे 2 चॉप किया हुआ प्याज और रफली चॉप किया हुआ, और ऐसे अब हमें अच्छे से भूनना है। जब ये प्याज और अदरक अच्छे से हमारा भूले, इसे हमें हमारा ध्यान रखना है कि इसका कलर चेंज ना हो। और एक बात का ध्यान रखना है, प्याज अगर वाइट वाला मिले तो ज़्यादा अच्छा है। और इसी में हम डाल दें वन, एक बाउल दही, और दही डाल के अब इसे चलाना है। हाँ, आपके मन में आता होगा दही फट जाएगा, ये वो कुछ भी नहीं होगा, आप बस इसे चलाएंगे और इसे हमें अच्छी तरह से चलाना है। और चलाते हुए आप देखिए ये बहुत ही बढ़िया इसमें खुशबू आने लगेगा और दही फटेगा इसका डर बिल्कुल ना अपने अंदर लाए। और ये देखिए, ये चलाते चलाते ये एक पतला सा बन गया इसमें। और हाँ, अब मैं बता रही थी matar malai बनाने के लिए प्याज हमेशा सफ़ेद वाला ले, ना हो तो कोई भी ले ले। और इसी में हमने डाल दिया 10-12 काजू और उसे भी हमें इसे अच्छे से पकाना है। तो देखिए हमारा प्याज, अदरक और काजू और दही ये हमें चलाते हुए अच्छे से बिल्कुल पका देना है। काजू भी सॉफ्ट हो जाए तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको अब हमें इसी इसका पेस्ट बनाना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे पेस्ट बनाने के लिए, और अब हमें क्या करना है, इसी में थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि हमें इसका पेस्ट बनाना है। और पानी डालने के बाद इसे हमें थोड़ी देर बॉईल करना है। और अब हम क्या करेंगे, इसी में हम इसे ब्लेंडर, ब्लेंडर मशीन से हम इसे पीस लेंगे। अगर आपके पास ब्लेंडर मशीन ना हो तो आप एक बात का ध्यान रखना, आप अगर पानी कम लगे तो थोड़ा डल ना हो तो आप इसे पहले ठंडा करें और फिर मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसे अच्छे से पीस लें। तो देखिए मेरे पास ब्लेंडर था तो मैं इसी पर पीस लूँगी, कोई दिक्कत नहीं है। पर एक बात ध्यान करें, अगर आप मिक्सर ग्राइंडर में, में पीसना होगा तो आप पहले इसे ठंडा करना, अन्यथा आप ये ना कहना कि दीदी ने बताया नहीं था। अगर गरम-गरम पीसोगे तो वो फेंक देगा। और अब इसे हमें अच्छी तरह से, ये पतला घोल बन गया, अब इसे हमें अच्छी तरह से बॉईल करना है। और एक बात का ध्यान रखना है, इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर ही हमें बनाना है। तो ये धीरे-धीरे ये पकने लगेगा और इसमें एक बॉयल आने देना है। जैसे जैसे ये हम पकाएंगे वैसे वैसे इसमें से अच्छी सी खुशबू भी आने लगेगी। तो ये हम बिल्कुल पेशेंसली इसे हमें बॉईल करना है और चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है, अन्यथा ये चिपकने लगेगा क्योंकि इसमें काजू पड़ा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे दूसरी साइड रख देंगे और उसे पकने देंगे और लेके पहले इसे हमें छान लेना है। छानने से क्या हो गया, इसमें जो भी मोटा लम्स होगा या काजू के टुकड़े या प्याज होंगे वो छन जाएंगे। तो आप चाहें तो उसे छान के निकाल दें, अन्यथा इसमें रहने भी दिए दे सकते हैं। तो इसे हम अच्छे तरह से छान लेंगे और वापस से इस सारे घोल को हम इसी बर्तन में रख के इसे गैस के ऊपर लो फ्लेम पर चढ़ा देंगे ताकि ये अच्छे से बॉयल होता रहे। तो देखिए इसे हमें हमने अच्छे से छान लिया। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत, आप चाहें तो दही की जगह मलाई भी यूज़ कर सकते हैं, पर बहुत हेवी हो जाता है। तो और अब हम इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे और दूसरे साइड हमें क्या करना है, मटर और मेथी को पकाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले पैन को हमने गरम कर दिया। और गरम करने के बाद इसमें हमने डाल दिया 1 टेबल स्पून butter. और butter जैसे ही butter हमारा पिघलने लगे लगेगा तो इसी में हम डालेंगे मटर और मेथी दोनों ही चीज़ को। पर पहले हमें butter को अच्छे तरह से पिघलाना है। Matar malai methi की सब्ज़ी में हमेशा घी या butter ही यूज करना चाहिए। और ये देखिए हमने ढेर सारा मेथी को बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया और इतना सारा मेथी नज़र आ रहा है। और ये अभी तुरंत देखिएगा, ये जैसे ही सॉफ्ट होगा ये बिल्कुल थोड़ा सा हो जाएगा। और इसी में हम डाल देंगे मटर, जितना हमें क्वांटिटी की आवश्यकता है हम उतना मटर भी डाल देंगे। और इसे अच्छी तरह से हम इसे भूनेंगे। जैसे जैसे हम भूनेंगे मेथी हमारा बिल्कुल से सॉफ्ट होता जाएगा और कम हो जाएगा। आप चाहें तो ज़्यादा मेथी भी डाल सकते हैं। और butter में भूनने से या घी में भूनने से क्या होता है, मेथी का कड़वाहट ख़त्म हो जाता है। और इसे भी हमें बीच बीच में चलाते रहना है। ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, पर इसमें ध्यान रखना चाहिए कि इसमें हमें कोई भी कलर चेंज वाले कोई भी मसाला नहीं डालना है, जिससे क्योंकि इसका ग्रेवी हमेशा सफ़ेद ही अच्छा लगता है देखने में। तो ये देखिए जैसे जैसे पकने लगेगा वैसे वैसे ये सॉफ्ट हो जाएगा। और इसी में हम डाल देंगे 1 पिंच हींग। और हींग डाल हींग डालने से इसका स्वाद बढ़ जाएगा। और इसी में हमने क्या किया, दो स्वाद अनुसार दो हरी मिर्च काट के डाल दिए। आपको और डालना हो तो डालिए, लाल मिर्च में पाउडर हमें यूज़ नहीं करना है। तो ये देखिए हमने इसमें दो दो हरी मिर्च काट के डाल देना है, वो भी इसी के अंदर सॉफ्ट हो जाएगा। ये सब्ज़ी बहुत जल्दी बनता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो ये देखिए हमारा मटर भी बिल्कुल सॉफ्ट हो गया और मेथी भी। और इसी में हमने डाल दिया ये हाफ टेबल स्पून garam masala.
इसके लिए किसी दूसरे अलग मसाले की आवश्यकता नहीं है। और इसी में हमने डाल दिया वन टेबल स्पून कस्तूरी मेथी, जिसे हमने हाथ पे क्रश करके डाल दिया। और इसमें डाल देंगे हम लगभग हाफ टेबल स्पून से भी कम इसमें हमने डाला pepper powder यानी काली मिर्च पाउडर। हमें बहुत ज़्यादा इसमें किसी मसाले की आवश्यकता नहीं है। और ये सॉफ्ट जब कर रहे हैं, इसमें हमने नमक भी ऐड कर दिया था, जो वीडियो से स्किप हो गया है। तो इसमें हमें नमक भी डाल देना है। बिल्कुल सॉफ्ट हो गया मटर भी और मेथी भी। तो अब आगे का प्रोसेस मैं आपको दिखाती हूँ। और ये तो अच्छे से बॉयल हो गया, देखिए हमारा अच्छे से बॉयल हो गया। तो इसी में हम मटर और मलाई को डाल देंगे। ध्यान रखना है इसे नीचे चिपकने नहीं देना है। और मटर और मेथी हमने इसमें ऐड कर दिया। और आपने देखा हमने इसमें कोई ज़्यादा मसाले यूज नहीं किया है। गरम मसाला जो हमने रेगुलर घर में यूज करते हैं, हमने वही गरम मसाला डाला है। इसके लिए कुछ अलग से हमें करने की आवश्यकता नहीं है। और इसे हमें अच्छी तरह से चलाना है, इसे चलाते हुए बनाना है। आपकी इच्छा हो तो इसमें वन पिंच चीनी भी डाल सकते हैं, और नहीं नहीं तो ऑप्शनल है, ना भी डाल लें। और इसे हमें अच्छी तरह से पका पकाना है। ये सब्ज़ी बहुत जल्दी बन जाता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही लजीज। तो देखिए ये हमारी मटर मलाई की सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। और आगे का प्रोसेस मैं दिखाती हूँ। अब इसमें थोड़ा सा और काम बाकी रह गया है और बिल्कुल ये सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए अब हमें क्या करना है, ये सब्ज़ी को हम एक बाउल में डाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना कम सामान से और सब्ज़ी देखने में कितना ही बढ़िया दिख रहा है। और ये बर्तन में भी बिल्कुल नहीं चिप चिपका है। तो ये सारी सारी सब्जियों को हम एक बर्तन में पहले निकाल लेंगे। और बिल्कुल कुकर को हमने खाली कर दिया है। और अब देखिए इसके मेन काम है इस पर तड़का लगाना, वो मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। देखने से ही सब्जी कितना स्वादिष्ट लग रहा है और बिना किसी झंझट के, ना तो बहुत ज़्यादा सामान लगा है ना कुछ लगा, ना हमने इसमें कोई बहुत मलाई यूज़ किया है। तो इसके तड़का के लिए हमने क्या किया है, इसमें डाल दिया हमने वन टेबल स्पून आप butter या घी कुछ भी डाल सकते हैं। और इसमें हमने डाल दिया साबुत चार पाँच काजू, और काजू डालने के बाद हमने इसमें डाल दिया दो तीन सूखी लाल मिर्च, और इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है। बिल्कुल कलर चेंज हो जाएगा काजू का, फ्राई करना है। और अब हम इसी में डाल देंगे, ज़्यादा नहीं, वन थोड़ा बिल्कुल हाफ, मतलब क्या बताएँ हम, बिल्कुल थोड़ा सा इसी में हम अब कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे इसमें। तो हमने ये वन पिंच हल्दी डाला, चूँकि हम लोग कोई भी सब्ज़ी बिना हल्दी के नहीं बनाते, तो वन पिंच हमने भी शगुन कर दिया। और इसमें हमने ये कश्मीरी लाल मिर्च डाला और अब हमें इसे तड़का को ऊपर से इसके ऊपर डाल देना है। और देखिए हमारी टेस्टी सी मटर malai और मेथी की सब्ज़ी तैयार है। ना तो बहुत हेवी है और ना ही बहुत ज़्यादा सामान इसमें लगा है। तो हमारी सब्ज़ी बन के तैयार हो गई। तो आप बताइए आपको हमारी सब्ज़ी कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और अपने घर में एक बार बना के ज़रूर देखें। बिल्कुल कोई भी एक्स्ट्रा सामान नहीं लगा और हमारी सब्ज़ी बन के लजीज सी सब्ज़ी बन के तैयार है। Thank you.